जब हम फूड इंडस्ट्री की बात करते हैं तो एक चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है कि ये इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फंडेड है और काफ़ी सारी ऐसी लॉबीज़ हैं जो कभी नहीं चाहेंगी कि उनकी जो मोनोपोली है वो इस इंडस्ट्री में कभी टूटे। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो उनके प्रॉफिट्स को चैलेंज कर रही है, वो पर्टिकुलर चीज़ उनके लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है और उस थ्रेट को काउंटर करने के लिए वो कुछ भी करेंगे। लेकिन रियल रिसर्च स्टडीज में और कंट्रोवर्सीज में बहुत डिफरेंस होता है। ऐसी एक बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी Mustard Oil के साथ, और ये मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं थी, एक डेलिबरेट कंट्रोवर्सी थी जो क्रिएट करी गई थी। अगर आप इंडिया में नॉर्थ से हैं या वेस्ट से हैं तो Mustard Oil आप अपने हाउस होल्ड में सेंचुरी से यूज कर रहे होंगे और ये Mustard Oil मल्टीपल चीजों में यूज किया जाता है और आज भी हम लोग करते हैं। मुझे याद है मेरी मदर और ग्रैंड मदर मेरे सर पे जब तेल लगाती थी, मालिश करती थी, तो वो सरसों के तेल की मालिश करती थी। हमारे खाने में सरसों का तेल बहुत ज़्यादा यूज होता था। हमारे फेस्टिवल्स वगैरह में दियों में सरसों का तेल यूज होता था। मेरे घर में जो आम का अचार डाला जाता था उसमें Mustard Oil यूज होता था। और in fact millions of individuals आज भी उसको बहुत हेल्दी तरीके से यूज कर रहे हैं जैसे वो सेंचुरी से करा जा रहा है। लेकिन कुछ समय पहले सोशल मीडिया पे एक अननेसेसरी कंट्रोवर्सी क्रिएट करी गई Mustard Oil को लेके। सडनली एक स्केयर फैलाया गया, एक फॉल्स स्केयर फैलाया गया कि भाई Mustard Oil जो है वो आपके लिए बहुत ज्यादा खराब है। सारे इंडियंस और बाकी जो साउथ एशियन कंट्रीज हैं जहां Mustard Oil यूज हो रहा है वो सारे पागल हैं, सारे गलत हैं, सारे बेवकूफ हैं कि वो सेंचुरी से Mustard Oil को डिफरेंट चीजों में यूज कर रहे हैं, अब उनको बंद कर देना चाहिए बिकॉज किसी एक इनकम्प्लीट यूजलेस स्टडी के बेस पर यह कंक्लूड कर दिया गया कि Mustard Oil जो है वो खराब है। और जब ये स्केयर फैलाया गया जो इंडस्ट्रीज के थ्रू फैलाया गया था, अभी आपको बताता हूं मैं कैसे, तो जब सोशल मीडिया आया तो बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ने और कुछ डाइटिशियन और न्यूट्रिशनिस्ट ने भी इस पर्टिकुलर कंट्रोवर्सी को काफी ज्यादा हीट दी और उन्होंने भी ये चीज बोलनी शुरू कर दी कि Mustard Oil जो है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। जब हम मस्टर्ड की प्रोडक्शन की बात करते हैं तो राजस्थान एक ऐसा स्टेट है जहां पर सबसे ज्यादा मस्टर्ड प्रोड्यूस होता है। उसके अलावा हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात वगैरह में भी मस्टर्ड की खेती बहुत ज्यादा होती है। एक स्टडी में बताया गया कि काफी लंबे समय से डिफरेंट तरह के नेचुरल ऑयल्स को, जैसे कि sesame oil, mustard oil, coconut oil, groundnut oil, इन सबको यूज किया जा रहा है depending on the environment of the region. तो अगर आप नॉर्दर्न या वेस्टर्न स्टेट्स वगैरह में देखेंगे तो वहां पर आपको Mustard Oil का यूज ज्यादा मिलेगा, साउथ में आपको कोकोनट ऑयल का यूज ज्यादा मिलेगा। अगर आप महाराष्ट्र साइड पे जाते हैं और बाकी स्टेट्स में आपको ग्राउंडनट ऑयल का यूज मिलेगा, कई जगहों पे आपको सेसमे ऑयल वगैरह मिलेगा। इस तरह से डिफरेंट ऑयल्स का यूज हमारी कंट्री में डिफरेंट स्टेट्स में किया जाता है। लेकिन जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था कि इन सारे ऑयल्स को जो एक्सट्रैक्ट करने का तरीका था वो लोकल तरीका था, जिसमें हम घानी में या जिसे हम कच्ची घानी का तेल कहते हैं या कोल्ड प्रेस्ड ऑयल जो होता है उस प्रोसेस से हम इस ऑयल को एक्सट्रैक्ट करते थे। और इस पर्टिकुलर मेथड की दोबारा रिसर्जेंस हुई है। काफ़ी सारे लोग दोबारा इस मेथड को अपनी लाइफ में अपना रहे हैं, क्योंकि जब आप इस मेथड से कोई भी ऑयल को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो जो पर्टिकुलर ऑयल है वो अपनी सारी न्यूट्रिशनल वैल्यू को रिटेन करता है। इनफैक्ट अगर आप किसी भी रिफाइंड ऑयल के प्रोसेस को एक बार देख लें तो उसके बाद आप दोबारा उस रिफाइंड ऑयल को यूज नहीं करेंगे। मल्टीपल तरह के प्रोसेसेस जैसे कि डीगमिंग, ब्लीचिंग, एक्सट्रैक्शन, पता नहीं कौन कौन से प्रोसेसेस विद एक्सट्रीम हीट यूज होते हैं, तब जाके आपका वो बिल्कुल ग्लास जैसा क्रिस्टल क्लियर रिफाइंड ऑयल जो है वो आपके हाथ में आता है और मार्केट में आता है, जिसे लोग हार्ट हेल्दी कहते हैं। ऑफकोर्स कहीं से वो हार्ट हेल्दी नहीं है, वो एक नॉर्मल तेल है, उसमें कोई न्यूट्रिशनल बेनिफिट नहीं है। हाँ, वो अलग बात है कि आज की डेट में जिस न्यूट्रिशन को प्रोसेस में निकाल दिया जाता है, फिर बाद में थोड़ा बहुत उसमें छिड़क देते हैं कि भाई देखो इसमें ऐड कर दिया हमने न्यूट्रिशन। लेकिन जो आपके कोल्ड प्रेस्ड ऑयल्स हैं उनमें नेचुरल न्यूट्रिशन 100% रिटेन रहता है। इसलिए अगर आप कोई भी तरह का कोल्ड प्रेस्ड ऑयल लेंगे ना तो वो कभी भी ट्रांसपेरेंट नहीं होगा, उसके अंदर आपको पार्टिकल्स दिखेंगे, वो हल्का सा धुंधला होगा, क्योंकि वो नेचुरल तरीके से एक्सट्रैक्ट करा गया है सिंगल प्रोसेस के थ्रू, जिसमें बहुत ज़्यादा हीट यूज नहीं होती, तो उसमें न्यूट्रिशन इंटैक्ट रहता है। इसके अलावा जब कोल्ड प्रेस मेथड से ऑयल को एक्सट्रैक्ट करा जाता है तो उसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है, बहुत नेचुरल आता है, और इन सारी चीज़ों की वजह से ये काफ़ी हेल्दी माना जाता है। और सेंचुरी से, इनफैक्ट मिलेनिया से इसी मेथड से हम लोग ऑयल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। अगर आप पहले का मेथड देखें जो आज भी बहुत कम जगहों पे या कुछ गाँव में यूज होता है, तो एक वुडन घानी होती है जिसको एक बैल होता है, जिसे हम कोल्हू का बैल कहते थे ना, वो जो बैल होता है वो उसको चलाता है, घुमाता है और धीरे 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 उस पर्टिकुलर सीड से जो भी आप ऑयल निकालना चाहते हैं वो क्रश होती रहती है और उसमें से नेचुरल ऑयल निकलता रहता है। अब एनिमल प्रोटेक्शन के लिए इस मेथड को साइंटिफिकली हमने इसकी मशीन्स डिजाइन कर दी हैं, तो कोल्ड प्रेस ऑयल निकालने की बहुत अच्छी इफेक्टिव मशीन्स अब अवेलेबल है, लेकिन मेथड बिल्कुल सेम है। अगर हम मस्टर्ड प्लांट की बात करते हैं तो one of the oldest plant है हिस्ट्री में, जिसकी जो रिकॉर्डेड हिस्ट्री है वो 3000 बीसी की पाई गई है। और इतनी सेंचुरीज और मिलेनिया से Mustard Oil जो उसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसको हम फूड में थेरेप्यूटिक पर्पसेस के लिए, पिकल्स वगैरह में और बहुत सारे पर्पसेस के लिए यूज करते हैं। Mustard Oil के अंदर बहुत strong anti fungal, anti parasitic, anti bacterial और डिसइंफेक्टिंग प्रॉपर्टीज पाई गई हैं, जो हमारे स्किन को इन्फेक्शन से बचाती हैं। इसलिए कोल्ड प्रेस Mustard Oil का use minor open wounds, cuts, bruises वगैरह को ट्रीट करने में किया जाता है। इसके अलावा athlete's foot, ring worm, insect bites वगैरह को ट्रीट करने में भी Mustard Oil का यूज किया जाता है। इस ऑयल के और भी बहुत सारे इंडस्ट्रियल यूजेस हैं, काफी सारी एनिमल्स या कैटल वगैरह की फीड में भी इसको यूज किया जाता है और इसके मल्टीपल यूजेस हैं जो काफी समय से हो रहे हैं। हाउएवर, कुछ ही समय पहले जो स्केयर फैलाया गया Mustard Oil को, वो था कि इसके अंदर एक एरुकिक एसिड नाम का कंपाउंड पाया जाता है जो हमारे हार्ट के लिए बहुत डेंजरस है और ये कंडीशन कॉज करता है जिसे हम कहते हैं मायोकार्डियल लिपिडोसिस। पहले हम देखते हैं कि ये स्केयर सडनली कहां से आया। एरुकिक एसिड एक mono unsaturated omega 9 fatty acid है जो नेचुरली Mustard Oil में पाया जाता है। अप्रॉक्सीमेटली 22 टू 50% जो है वो एरुकिक एसिड होता है। इसके अलावा कैनोला ऑयल वगैरह में because rape seed family है तो उसमें भी ये पाया जाता है। अब आता है कि सडनली जो कंसर्न है एरुकिक एसिड का कहां से आया।
नाइनटीन सेवेंटीज़ में सिर्फ एक single rat study, rat study humans के ऊपर स्टडी नहीं हुई, रैट स्टडी के बेसिस पे ये कंक्लूड कर दिया गया कि जो एरुकिक एसिड है वो ह्यूमंस के लिए डेंजरस है और मायोकार्डियल लिपिडोसिस जैसी प्रॉब्लम को कॉज करता है, यानी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खराब है। उसके अलावा ये एनिमल्स की लिवर, किडनी और मसल्स के लिए भी बहुत ज़्यादा खराब है। अब यहां पर दो एस्पेक्ट आते हैं, एक आता है इंडियन एस्पेक्ट, जहां पे उस समय इस स्टडी का कोई भी मेजर असर नहीं हुआ था, लेकिन वर्ल्ड ओवर इस सिंगल स्टडी के बेसिस पर मस्टर्ड ऑयल्स के ऊपर काफी सारी कंट्रीज में बैन लगा दिया गया। हाउएवर उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया वर्ल्ड ओवर कि ह्यूमन स्टडीज कहां हैं, क्योंकि आज तक एक भी ह्यूमन स्टडी ने यह चीज प्रूव नहीं करी है कि जो एरुकिक एसिड होता है वो ह्यूमंस के लिए डेंजरस है। क्योंकि जो लेटर स्टडीज हुई इस चीज को कंफर्म करने के लिए, क्योंकि ऑफकोर्स ये बात है जो साइंटिस्ट हैं वर्ल्ड ओवर डॉक्टर्स, उन्होंने क्वेश्चन करा कि जिस ऑयल को इतनी सारी कंट्रीज में इतनी सेंचुरीज और मिलेनिया से यूज करा जा रहा है, आज भी करा जा रहा है, सडनली कुछ वेस्टर्न कंट्रीज की एक सिंगल रैट स्टडी के बेसिस पर हम उसको कैसे बैन कर सकते हैं और ह्यूमन स्टडीज कहाँ हैं, ट्रायल्स कहाँ हैं। उसके बाद मस्टर्ड ऑयल के ऊपर मल्टीपल स्टडीज हुई ह्यूमंस के ऊपर और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये पाई गई कि एरुकिक एसिड जो है वो ह्यूमंस के ऊपर कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं डालता है। रैट्स के केसेस में उनकी जो बॉडी है वो एरुकिक एसिड को प्रॉपरली प्रोसेस नहीं कर पाती है, ये बिकॉज उनका जो एनाटॉमिकल मैकेनिज्म है वो ह्यूमन से अलग है, जिसकी वजह से उनको हार्ट प्रॉब्लम्स होती हैं। हाउएवर ह्यूमंस में ऐसा कोई भी टॉक्सिक इफेक्ट देखने को नहीं मिला। मस्टर्ड ऑयल की मल्टीपल स्टडी में चीज देखी गई है कि जो कोल्ड प्रेस मस्टर्ड ऑयल है उसकी जो नेचुरल प्रॉपर्टीज हैं, जो उसकी एंटीऑक्सीडेंट वैल्यू है और उसके अंदर जो एसेंशियल ऑयल्स पाए जाते हैं उसमें एंटी डायबिटिक और एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज देखी गई हैं। इनफैक्ट स्टडी में देखा गया है कि mustard oil one of the most heart healthy oils में से एक है, क्योंकि इसमें limited amount of saturated fat है, इसमें जो प्यूफा और म्यूफा यानी जो पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स और मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स है वो बहुत अच्छे अमाउंट में पाए जाते हैं। ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स का रेशियो बहुत अच्छा है और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इंडियन कुकिंग के लिए ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि यह हाई हीट पे ऑक्सीडाइज नहीं होता, हाई हीट कुकिंग के लिए बहुत स्टेबल है और हमारी जो इंडियन कुकिंग है वो काफ़ी हाई हीट पे होती है। और इसी तरह से जैसे घी है, कोकोनट ऑयल है, ये भी हाई हीट पे काफ़ी स्टेबल रहते हैं कुकिंग में। इसलिए ये सारे जो लोकल ऑयल्स हैं ये इतनी सेंचुरी से हमारी कंट्री में यूज़ करे जा रहे हैं और इनके मल्टीपल हेल्थ बेनिफिट्स हैं। एक बहुत एक्सटेंसिव स्टडी में नॉर्थ और साउथ इंडिया के आठ हॉस्पिटल, जिसमें sir Gangaram hospital, AIIMS, Saint John जैसे टॉप हॉस्पिटल्स आते हैं, वहां के डॉक्टर्स और रिसर्चर्स ने डाइट और हार्ट डिजीज के लिंक को चेक करा। उसमें मल्टीपल कंक्लूजन निकले और एक कंक्लूजन ये था कि मस्टर्ड ऑयल जो है वो आपके हार्ट के लिए बहुत हेल्दी है। इनफैक्ट वो सनफ्लावर ऑयल से बहुत ज्यादा बेटर है आपकी हार्ट हेल्थ के लिए और कुकिंग और फ्राइंग के लिए बहुत अच्छा है। एक और स्टडी के अंदर काफी सारे पार्टिसिपेंट्स को डिवाइड करा गया और उनमें एक ग्रुप को मस्टर्ड ऑयल और दूसरे को फिश ऑयल दिया गया और एक साल के बाद उन्होंने देखा कि जो heart healthy effects fish oil के हैं वही similar effects mustard oil group में भी देखने को मिले हैं। यानी कोल्ड प्रेस मस्टर्ड ऑयल जो है वो फिश ऑयल जितना ही हार्ट हेल्दी है।
और ये सारी जो स्टडीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ और ऐसी और भी स्टडीज़ इससे रिलेटेड जो मैंने ई बुक लिखी है उसके अंदर मैंने दी हुई हैं। ये ई बुक मेरी website We Are Stupid dot com पे अवेलेबल है। ये आपके लिए 100% फ्री है। इस ई बुक में मैंने मल्टीपल स्टडीज़ दी हैं, आप एज अ प्रूफ भी इन स्टडीज़ को रीड कर सकते हैं और ओवरऑल एक्सटेंसिव इंफॉर्मेशन के लिए भी कैनोला और मस्टर्ड के कंपैरिजन को आप रीड कर सकते हैं। काफ़ी लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि जो Mustard Oil है वो कैनोला ऑयल के कंपैरिजन में कैसा है, तो मेरा आंसर इज वे बेटर। जो रिफाइंड कैनोला ऑयल है, रिफाइंड सोयाबीन ऑयल है, these are one of the worst oil जो अपने खाने में यूज़ कर सकते हैं। और ये मैक्सिमम ऑयल्स हमारी कंट्री में यूज़ नहीं होते थे, ये सारे वेस्टर्न कंट्रीज से आए हैं। Cold pressed oils, cold press mustard oil या कोल्ड प्रेस ऑयल जो आप अपने खाने में बहुत समय से आपकी फैमिलीज यूज कर रही हैं, वो अभी भी बेस्ट ऑयल्स हैं आप लोगों के लिए। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि यूरोप में सडनली कुछ डिकेड्स पहले एक पर्टिकुलर माउस स्टडी के बेसिस पर Mustard Oil को बैन क्यों कर दिया गया? तो उसका आंसर है कैनोला और सोयाबीन ऑयल। यूएस, कनाडा और ऐसी और भी कंट्रीज हैं जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ सोयाबीन और कैनोला प्रोड्यूस करते हैं और इसके बेसिस पर उनके ऑयल्स को पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो उनकी लॉबी इतनी स्ट्रांग है कि उनका एम रहता है कि जितनी हो सके इस पर्टिकुलर ऑयल के डिस्ट्रीब्यूशन को इंक्रीज करा जाए। तो जब ये सिंगल माउस स्टडी आई, उसके बेसिस पे जो इंडस्ट्रीज थी उनकी स्ट्रॉन्ग लॉबिंग की वजह से मल्टीपल यूरोपियन कंट्रीज में, वेस्टर्न कंट्रीज में Mustard Oil को बैन कर दिया गया। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं हुआ। इंडिया में यह तब हुआ जब 1998 में दो चीजें एक साथ हुई। एक तो जब हमारी गवर्नमेंट ने सोयाबीन और सोयाबीन ऑयल के फ्री इंपोर्ट को बहुत ज्यादा इंकरेजमेंट देनी शुरू करी और उसके साथ-साथ सडनली Mustard Oil को एक कंट्रोवर्सी के बेस पर बैन कर दिया गया। 1998 में दिल्ली में 60 लोगों की डेथ हो गई एडल्टरेटेड Mustard Oil कंज्यूम करने से और ऑलमोस्ट 3000 लोग जो थे वो बीमार पड़ गए। और उन्होंने बोला कि इन लोगों को ये प्रॉब्लम Mustard Oil कंज्यूम करने की वजह से हुई है, जिसमें आर्गमन सीड ऑयल मिलाया गया है जो बहुत टॉक्सिक है। और उसके इमीडिएटली बाद एक पर्टिकुलर रेगुलेशन लाई गई कि भाई अब कोई भी इंडिविजुअल Mustard Oil को अपने घर में या कहीं पर भी प्रोड्यूस नहीं करेगा या वो कमर्शियली उसे सेल नहीं करेगा। अगर करना है तो उसको गवर्नमेंट से प्रॉपर लाइसेंसिंग लेनी पड़ेगी। और इससे यह हुआ कि हजारों जो लोकल चक्कियां खुली हुई थी जो Mustard Oil को प्रोड्यूस कर रही थी, उनको उनमें से मैक्सिमम चक्कियां जो हैं वो बंद हो गई। काफी सारे मैन्युफैक्चरर्स जो थे अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रह गई। और उस समय ये जो रिफाइंड ऑयल्स थे इनकी सेल सबसे ज्यादा बढ़ने लगी, इंडस्ट्रीज जो थी वो सामने आने लगी, क्योंकि इंडस्ट्रीज के पास प्रॉपर लाइसेंसिंग थी और वो रिफाइंड ऑयल्स को बहुत हेवीली प्रमोट कर रहे थे। अब हमारी कंट्री में एडल्ट्रेशन की प्रॉब्लम कितनी एक्सटेंसिव है हम सब जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल दूध की एडल्ट्रेशन कितनी कॉमन है, लेकिन क्या हम सारी डेयरी बैन कर देते हैं, हम दूध को बैन कर देते हैं? नहीं, हम कुछ रेगुलेशंस लेकर आते हैं, हम सब कुछ बंद नहीं कर देते। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में काफी सारे लोग जो लोकल ऑयल्स प्रोड्यूस कर रहे थे वो बंद हो गए, क्योंकि लाइसेंस मिलना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था। और हम बात कर रहे हैं लेट नाइंटीज़ की। इनफैक्ट वंदना शिवा जो एक बहुत फेमस एक्टिविस्ट और ऑथर हैं, उन्होंने इस पर्टिकुलर कंट्रोवर्सी के बारे में बहुत डिटेल में लिखा और उन्होंने लिखा है कि जो हेल्थ मिनिस्टर थे हर्षवर्धन, उन्होंने भी ये स्टेटमेंट दी थी कि इतनी बड़ी जो फूड पॉइजनिंग हुई है ये किसी ना किसी मास कॉन्स्पिरेसी के बिना नहीं हो सकती। जो राजस्थान ऑयल इंडस्ट्री एसोसिएशन थी उन्होंने भी ये चीज़ बोली कि ये जो पर्टिकुलर कंट्रोवर्सी है ये क्रिएट करी गई है ताकि उनकी जो इंडस्ट्री है उसको अंडरमाइन करा जाए, उसको दबाया जाए और जो मल्टीनेशनल कंपनीज उस समय इंडिया में आ रही थी उनको प्रमोट किया जाए। हाउएवर पिछले कुछ सालों में जहां सोशल मीडिया पे हमें कुछ गलत चीज़ें सुनने को भी मिलती हैं तो काफ़ी सारी सही चीज़ें भी लोगों के सामने आई हैं। लोगों को कोल्ड प्रेस ऑयल्स की वैल्यू के बारे में पता लगा है और काफ़ी सारे लोग जो एडवर्टाइज्ड रिफाइंड ऑयल्स मार्केट में मिल रहे हैं उनको छोड़कर दोबारा लोकल कोल्ड प्रेस्ड ऑयल्स को अपनी लाइफ में अपना रहे हैं। और मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि जो ऑयल्स आपकी फैमिली सेंचुरी से कंज्यूम कर रही थी, आप जिस भी रीजन में रहते हैं वो ऑयल्स आज भी आपके लिए बेस्ट ऑयल्स हैं। रिफाइंड ऑयल्स को आपको लाइफ से बिल्कुल हटाने की ज़रूरत नहीं है। कई बार कुछ कन्वीनियंस के लिए रिफाइंड ऑयल्स को यूज़ किया जा सकता है, लेकिन जितना हो सके रिफाइंड ऑयल्स का यूज़ आपके घर में मिनिमाइज होना चाहिए। अगर आप उसे कंप्लीटली एलिमिनेट कर पाएँ तो उससे बेटर कुछ भी नहीं है। और जो लोकल ऑयल्स हैं आपके, जैसे मैंने बताया cold press mustard oil, coconut oil, तिल का तेल, पीनट ऑयल या ग्राउंडनट ऑयल, घी, कोल्ड प्रेस सनफ्लावर ऑयल वगैरह, जो कोल्ड प्रेस ऑयल्स हैं वो अभी भी आपके लिए बेस्ट ऑयल्स हैं। तो I hope mustard oil के पीछे जितनी भी मिसकंसेप्शन थी आपके दिमाग में क्लियर हो गई होंगी। और ऐसी बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए We Are Stupid.